Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम UPPCS 2022 के लिए दो महीने का प्लान एक डिसाइड करेंगे, क्योंकि नोटिफिकेशन आ चुका है। हम मोटा मोटा लेके चलते हैं कि दो महीने का टाइम बचा है। इधर होली तक तो होली के एक दो दिन बाद तक लोग कम पढ़ेंगे क्योंकि बिजी रहेंगे, और उधर 12 जून को एग्ज़ाम है, तो हम एक से 12 तक TEST SERIES के लिए छोड़ रहे हैं, क्योंकि लास्ट में क्वेश्चन सॉल्व करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे हम 110+ marks की बात करेंगे। ज़रूरी नहीं है आप इतने पे पास हो जाएँ, क्योंकि अभी तक जो होता था लगभग इतने मार्क्स पे लोग पास हो जाते थे। गर्ल्स तो 102 marks पे ही पास हो जाती थी, लेकिन अब धीरे धीरे थोड़ा सा कंपटीशन का लेवल बढ़ रहा है, तो 110 marks पे लोग नहीं पास हो रहे हैं जनरली। तो थोड़ा बहुत लक डिपेंड करेगा, थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा आपकी मेहनत रहेगी, लेकिन इतना number मैं अपने एक्सपीरियंस से क्या-क्या चीज़ें की जा सकती हैं बता रही हूँ। व्हाट नॉट टू डू, क्या-क्या हमें नहीं करना है इन दो महीनों में, केवल दो महीनों की बात की जा रही है। पहले आप जितना पढ़ चुके हैं, अगर आप एक सीरियस स्टूडेंट हैं तो आप काफ़ी चीज़ें पढ़ चुके होंगे, ये मैं मान के चल रही हूँ। तो एक, एक सप्ताह या एक दिन में एक सब्जेक्ट लेके नहीं बैठना है, क्योंकि जब आप दो महीने का समय बच-, बचता है और आप सोचते हैं कि एक सप्ताह में केवल हिस्ट्री पढ़ूं और इसे ख़त्म कर दूं, फिर दूसरा सब्जेक्ट उठाऊं, तो जब तक आप फिर से एग्ज़ाम आने तक जो एक सब्जेक्ट आज उठा के चल रहे हैं उसका number दोबारा कभी नहीं आएगा और वो चीज़ें सब भूल जाएंगी, क्योंकि लास्ट में रिवीजन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कोशिश करिए कम से कम तीन सब्जेक्ट एक दिन में पढ़ना चालू करिए। सुबह के दो घंटे तीन घंटे हिस्ट्री को दीजिए, क्योंकि हिस्ट्री का वेटेज सबसे ज़्यादा रहता है, उसमें भी मॉडर्न हिस्ट्री पे सबसे ज़्यादा टाइम दीजिए। तो एक दिन में तीन सब्जेक्ट लेके चलिए, आप कोई भी तीन सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं। और दूसरा है पॉइंट, सभी स्टैंडर्ड बुक नहीं पढ़ना है। यहाँ पे सब नॉट टू डू लिखा है, इसलिए सभी स्टैंडर्ड बुक पढ़ना, ये काम आपको नहीं करना है। यहाँ जो जो चीज़ें लिखी हैं वो नहीं करना है, तब आप ज़्यादा फायदे में रहेंगे। स्टैंडर्ड बुक का मतलब कि अगर आप अभी स्पेक्ट्रम पूरा पढ़ना अब से चालू करते हैं तो आप केवल हिस्ट्री ही कवर कर पाएंगे। अगर इस स्टैंडर्ड बुक की बात करें, पूरा पॉलिटी लक्ष्मीकांत आप पढ़ेंगे, पूरे स्पेक्ट्रम पढ़ेंगे, या फिर कोई भी बुक ऐसी जो उठा लिया मोटी सी बुक, वो कवर नहीं हो पाएगी दो महीने में, आप कितनी भी कोशिश कर लें, वो बुक तो कवर हो जाएगी लेकिन बाकी सब्जेक्ट छूट, छूट जाएंगे। तो स्टैंडर्ड बुक नहीं उठाना है, याद रखिएगा। अगर आपने पहले से पढ़ रखा है तो अलग बात है। अभी बात करेंगे स्टैंडर्ड बुक को भी किस तरह से पढ़ना है। डेली न्यूज़ पेपर को पूरा नहीं पढ़ना है, कोशिश करिए कि आप थोड़ा एक सरसरी निगाह से देख लीजिए क्या चीज़ें चल रही हैं। बाकी आप मैगज़ीन्स पे इस टाइम पे डिपेंड कर सकते हैं। जो भी आपने हर मंथ की मैगज़ीन ली है उसको बार-बार से रिवाइज़ करिए, और अभी से कोई जून के पहले तक का, मई के बीच तक का आपको Current Affairs देखना है। उसके बाद का मई मिड से लेके जून तक का कोई Current Affairs मत देखिए, क्योंकि पूछा नहीं जाता है जनरली। और पूरा न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो उसमें टाइम वेस्ट होना है बस। फिर एक पॉइंट है कि आंसर राइटिंग प्रैक्टिस जो आप कर रहे होंगे या फिर नहीं करते होंगे, काफ़ी लोग तो नहीं ही करते होंगे, तो इस टाइम पे केवल दो आंसर ही लिखना चालू करिए। अगर आपका UPPCS R O R O mains का पेपर नहीं है अभी, तो इस समय पे राइटिंग पे थोड़ा कम फोकस करिए, आपको चीज़ें अभी कवर करनी है और मैक्सिमम मार्क्स लेके प्री पहले क्वालिफाई करना है। तो आंसर राइटिंग पे हम कम फोकस करेंगे। आगे चलेंगे, विषय वरीयता का क्रम क्या होना चाहिए? तो हिस्ट्री सबसे पहले, सबसे ज़्यादा number जिससे पूछे जाते हैं, उसमें भी मॉडर्न हिस्ट्री, फिर एंशिएंट, फिर मेडिवल हिस्ट्री। इस बार जो पेपर आया था उसमें मेडिवल हिस्ट्री के क्वेश्चन ज़्यादा थे, एंशिएंट के कम थे, लेकिन ये इन दोनों में हमेशा बदलता रहता है, कभी एंशिएंट के ज़्यादा आते हैं, कभी मेडिवल के ज़्यादा आते हैं। तो आप कोशिश करिए कि मॉडर्न को सबसे ज़्यादा टाइम, उसके बाद एंशिएंट, फिर मेडिवल। फिर दूसरी बात करेंगे, दूसरा वेटेज जो रहता है करंट अफेयर का, और करंट अफेयर में आप फैक्ट पे फैक्ट पे ही फोकस करिए, कोई चीज़ें आप बहुत ज़्यादा डीप में नहीं पूछा जाता UPPCS में, अगर आपने पेपर देखा होगा तो, और सभी चीज़ें फैक्ट ही एक लाइन में पूछ ली जाती हैं, उसी में कन्फ्यूज़न होता है, लेकिन ऑप्शन में थोड़ा कन्फ्यूज़न क्रिएट किया जाता है। तो आप पूरे से कई बार रिवाइज़ करिए, केवल फैक्ट पढ़ने की कोशिश करिए। अभी बात करेंगे कहाँ कहाँ से ये सभी चीज़ें करी जा सकती हैं। भूगोल में बात करेंगे तो भारत और विश्व, भारत और विश्व में सबसे ज़्यादा फोकस करना है भारत पे, उसके बाद वर्ल्ड पे। पॉलिटी में पॉलिटी में अभी हम आगे बात करेंगे क्या क्या चीज़ें हैं। जो चौथा वेटेज है पॉलिटी का, फिर इकोनॉमिक्स, फिर यूपी। यूपी के क्वेश्चन अभी तक कम आते थे, लेकिन इस बार संभावना है या पिछली बार भी क्वेश्चन काफ़ी यूपी से पूछे गए थे, तो यूपी को आप यहाँ पे भी रख सकते हैं करंट अफेयर के बाद। यूपी से बहुत क्वेश्चन अब आने की संभावना है। फिर आते हैं साइंस और एंड टेक पे, तो टेक से क्वेश्चन बहुत कम आते हैं जो कि करंट अफेयर में कवर हो जाते हैं। साइंस में बायोलॉजी का सेक्शन सबसे ज़्यादा होता है, बायोलॉजी और केमिस्ट्री में थोड़ा चलता रहता है, कभी बायोलॉजी के ज़्यादा आ जाते हैं, कभी केमिस्ट्री के। तो बायोलॉजी तो हमेशा ही रहता है, केमिस्ट्री भी कभी-कभी एक्स्ट्रा क्वेश्चन बढ़ जाते हैं। फिर बात करेंगे एनवायरनमेंट की। एनवायरनमेंट अगर आप भूगोल का जो भूगोल भी अच्छे से पढ़ लेते हैं ज्योग्राफी, तो उसमें भी एनवायरनमेंट कवर हो जाता है, लेकिन आप प्रैक्टिस करना चाहें तो बाद में अभी बुक हम बात करेंगे। फिर लास्ट में आती है TEST SERIES. TEST SERIES सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे भी लास्ट में डिस्कस करेंगे। आगे चलेंगे, सबसे पहले जो सबसे पहला काम करना है इन सब्जेक्ट को हटा के, तो 10 साल का क्वेश्चन पेपर आपको सीरियसली सॉल्व करना है। इसके बिना आप कोई भी सब्जेक्ट उठा लिया लीजिए, आपको थोड़ा कम समझ में आएगा कि मैं क्या चीज़ें बहुत अच्छे से पढ़ूँ, किससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगर आपने पहले से सॉल्व किया है, आपको पता है, फिर भी सॉल्व करिए, क्योंकि बार बार उससे क्वेश्चन रिपीट होते हैं। UPPCS में जो उसका एक्सप्लेनेशन दिया रहता है उससे क्वेश्चन रिपीट होते हैं। आप किसी भी प्रीवियस ईयर का कोई जो है बुक ले सकते हैं जिसमें 10 साल का पेपर हो, जैसे दृष्टि आईएएस की तरफ से आती है, यूथ पब्लिकेशन की आती है, उसको ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि इससे आपकी 40% प्रिपरेशन हो जाती है। उसके बाद का 60% आपको खुद से कवर करना होता है। बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट करते हैं, याद रखिएगा। और अगर आप क्वेश्चन पेपर पढ़ने के बाद आप पढ़ाई शुरू करते हैं तो ज़्यादा आपको हेल्प करेगी। आगे चलेंगे, हिस्ट्री की बात करेंगे। मॉडर्न हिस्ट्री में स्पेक्ट्रम की समरी ज़रूर पढ़ लीजिए। अगर आपको स्टैंडर्ड बुक से थोड़ी चीज़ें कवर करनी है तो स्पेक्ट्रम में जो लास्ट में हर चैप्टर की समरी दी हुई होती है उसे पढ़ लीजिए। और लूसेंट में जो लिस्टिंग दी रहती है, जैसे बहुत सारे संस्थान है, ये कब बने थे, इसको बनाने वाला कौन था, आज़ादी के पहले जो संस्थाएं थीं उनको मैचिंग में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये सभी चीज़ें लूसेंट में एकदम बहुत अच्छे से दी हैं। तो लूसेंट को इग्नोर मत करिए, क्योंकि फैक्ट बेस्ड पेपर है UPPCS, इसमें यहाँ से चीज़ें आती हैं।
फिर लास्ट में प्रैक्टिस के लिए घटना चक्र तो आपको ज़रूर ही पढ़नी है, उसमें भी स्वतंत्रता आंदोलन वाला सेक्शन पढ़ लीजिएगा। उसको बाकी चीज़ें अगर आप नहीं कवर पा, कर पा रहे हैं तो घटना चक्र से स्वतंत्रता आंदोलन मॉडर्न हिस्ट्री में ज़रूर पढ़ लीजिएगा। उसमें से आपको ये भी पता चलेगा कि जो UPPCS के थ्रू जितने भी और एग्ज़ाम होते हैं, केवल UPPCS ही नहीं, आर ओ ए आर ओ और जो भी एग्ज़ाम है उसके, उसमें जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ट्रेंड क्या है, वो सब चीज़ें इसमें पता चलेंगी। ancient history की बात करें तो केवल घटना चक्र पे आप डिपेंड हो सकते हैं, या फिर एस के पांडे की समरी लास्ट मिनट रिवीजन के लिए लास्ट में आप एग्ज़ाम के पहले या फिर अभी से मैंने कुछ पंद्रह सोलह वीडियो दिए हैं, आप उससे पढ़ सकते हैं या डायरेक्ट एस के पांडे की बुक पढ़ सकते हैं। उसमें मैंने खुद का नोट्स बनाया है जो हैंड रिटन नोट्स है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से देख सकते हैं या फिर आप खुद से बुक पढ़ सकते हैं। मेडिवल हिस्ट्री की बात करेंगे तो ओनली घटना चक्र, केवल घटना चक्र पढ़ना है। लिस्टिंग वाला जो जैसे जो उत्तर मुगल वाले जो भी सम्राट हुए थे उन, उनका क्रम क्या है, या फिर उस टाइम पे जो अलग-अलग भारत में अलग-अलग राज्य बन गए थे तो उनकी, उनमें कौन से राजा हुए, उनका क्रम क्या है, ये सभी चीज़ें पूछी जाएंगी मेडिवल हिस्ट्री में और हमेशा इंपॉर्टेंट रहती हैं। अकबर के टाइम पे जो जो काम किए गए थे, जहांगीर के टाइम पे जो जो काम किए गए थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये मेडिवल हिस्ट्री लूसेंट से ये लिस्टिंग दी है, थोड़ा चीज़ें आप रिवाइज़ कर सकते हैं लूसेंट से, क्योंकि वो चीज़ें फैक्ट के रूप में मैचिंग से या फिर स्टेटमेंट वाइज बहुत पूछी जाती हैं और इंपॉर्टेंट होती है और हम इग्नोर कर देते हैं क्योंकि वो लूसेंट में लिखी हुई होती हैं और हमारा तुरंत इससे कवर हो जाएगा। आगे चलेंगे, भूगोल की बात करें तो शांति से बैठ के डेली दस मिनट हमको मैप देखना है। सबसे पहली बात, पाँच मिनट इंडिया का, पाँच मिनट वर्ल्ड का मैप। आपको कुछ नहीं करना है। इंडिया के मैप में फिजिकल वाला मैप आप खोल लीजिए या फिर पॉलिटिकल का भी खोलिए, कभी फिजिकल, दोनों मैप देखना है कहाँ पे कौन सी चीज़ें हैं, कहाँ पे कौन सी पहाड़ी है। जैसे विंध्या के ऊपर कौन सी, विंध्या रेंज के ऊपर कौन सी पहाड़ी है, कौन सा पठार है, अरावली और विंध्यन के बीच में कौन सा पठार पड़ता है। इधर पूरब के साइड में देखें तो यहाँ पे छोटा नागपुर के आसपास कौन सी पहाड़ियाँ, कौन सी हिल छोटी मोटी हैं, वो सभी चीज़ें। नीचे साउथ में जो चोटियाँ हैं उसको देखते जाइए कहाँ पे कौन सी हैं, तो ये चीज़ें आप पढ़ सकते हैं। इसके लिए मैंने एक वीडियो भी बनाया है, जो इंडियन हिस्ट्री का एक मैप से वीडियो है, वो आप चाहें तो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वैसे आप बुक से पढ़ना चाहें तो बुक से भी पढ़ सकते हैं, मैप में भी आपको एटलस पे सारी चीज़ें दिखेंगी। आगे बात करेंगे वर्ल्ड हिस्ट्री की, तो वर्ल्ड हिस्ट्री में जो एशिया वाला सेक्शन है उसे बहुत अच्छे से मैप में देखिए। जो मध्य एशिया वाला क्षेत्र है, भूमध्य सागर के आसपास का क्षेत्र एशिया के साइड, वो वाली चीज़ें ज़्यादा फोकस करिए। फिर बात करेंगे इसमें रिवीजन कहाँ से करना है, प्रैक्टिस, तो घटना चक्र से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं जो कि सभी सब्जेक्ट में लगभग इंपॉर्टेंट है। और जो फैक्ट है Indian geography में फैक्ट पे फोकस करिए और वर्ल्ड ज्योग्राफी में कॉन्सेप्ट पे फोकस करिए, क्योंकि वर्ल्ड ज्योग्राफी से ज़्यादा फैक्ट नहीं पूछा जाता, ज़्यादा कॉन्सेप्ट ही पूछा जाता है। जो जलवायु क्लाइमेट है और या फिर अक्षांश जो है, कैसे किधर जाएंगे तो क्या चीज़ें होंगी, और थोड़ा दिमाग लगा के अगर कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा है तो कोई भी यूट्यूब वीडियो उठाइए, देख लीजिए उस टॉपिक पे।
फिर आता है नाइन्थ की एनसीईआरटी बुक ज़रूर पढ़नी है। नाइन्थ की पतली सी बुक है, आपकी दो तीन दिन में कवर हो जाएगी, तो नाइन्थ की एनसीईआरटी ज़रूर पढ़ लीजिए और किसी क्लास की पढ़िए चाहे नहीं। और अगर यूपीएससी की बात करें तो उसमें इलेवन ट्वेल्थ की बुक इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन यहाँ पे नाइन्थ की पढ़ लेंगे तब भी बहुत है। अदर बुक्स की बात करें तो आपका अगर टाइम बचता है तो फैक्ट थोड़ा परीक्षा वाणी और महेश बर्नवाल से कवर कर सकते हैं। अगर आपकी जॉब वगैरह करते हैं, आपके पास टाइम नहीं है, तो यही चीज़ें काफ़ी हैं। आगे चलेंगे, पॉलिटी की बात करेंगे। के पॉलिटी में केवल घटना चक्र से आपको रिवीजन करना है और घटना चक्र में कोई चीज़ें ऐसी आ जाती हैं जो हमें पता नहीं चलता है कि इसका आंसर ये कैसे हुआ या फिर इसके पीछे हमें और भी चीज़ें जानने का मन करता है, तो उसके लिए अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो एम लक्ष्मीकांत की जो बुक आती है उसमें से ढूंढ लीजिए। पूरा बुक पढ़ने की कोशिश मत करिए क्योंकि अब नहीं कवर हो पाएगा, और केवल वो कॉन्सेप्ट पे जाइए और एक से लेके इक्यावन तक जितने भी आर्टिकल्स हैं उसे याद कर लीजिए। प्रस्तावना में क्या चीज़ें लिखी गई हैं, कब जोड़ी गई, कहाँ से कौन सा चीज़ लिया गया, ये चीज़ें आपको लूसेंट में मिल जाएंगी, वहाँ से भी कवर कर सकते हैं प्रस्तावना वाला पार्ट या स्टार्टिंग में जितने भी फैक्ट हैं वो आपको लूसेंट में भी मिल जाएंगे। बाकी आप प्रैक्टिस किससे करिए, घटना चक्र से। जो कॉन्सेप्ट डीप में है, आपको नहीं समझ आ रहा है कोई चीज़ तो लक्ष्मीकांत से ढूंढिए उसको। अगर आप कोई चीज़ ढूंढ लेते हैं या गूगल कर लेते हैं वो आपको कभी नहीं भूलेगा। अगर आपको उस टाइम नहीं आ रहा है तो ढूंढ लिया आपने तो कभी ज़िंदगी में नहीं भूलेगा, तो आगे के एग्ज़ाम के लिए भी आपको काम आएगा। आगे चलेंगे, आगे चलेंगे इकोनॉमिक्स की बात करें तो स्टैटिक पार्ट में, स्टैटिक पार्ट जितना इकोनॉमिक्स का वो सब लूसेंट से कवर हो जाएगा। और यहाँ पे मैं लूसेंट को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रही हूँ, इसमें गुस्सा होने वाली आप लोगों की कोई बात नहीं है कि लूसेंट लूसेंट, क्योंकि जो भी सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन करता है उसके दिमाग में ये भर जाता है कि मुझे लूसेंट नहीं पढ़नी है, क्योंकि लेकिन एग्ज़ाम के थोड़े दिन पहले आप लूसेंट से बहुत सारी चीज़ें कवर कर सकते हैं, आपके बहुत सारे आंसर सही हो सकते हैं जो आपको बड़ी बड़ी बुक्स में पढ़ने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो स्टैटिक आप लूसेंट से कवर कर सकते हैं। करंट अफेयर वाला पोर्शन बजट और योजना से कवर कर सकते हैं, जितनी भी योजनाएं हैं करंट की वो ले सकते हैं आप किसी भी करंट अफेयर की मैगजीन से या फिर यूट्यूब वीडियो से। बजट की समरी लास्ट में, ये दोनों चीज़ें जो हैं, जो डायनेमिक पार्ट है इकोनॉमिक्स का, इसको कोशिश करिएगा कि एग्ज़ाम के थोड़े दिन पढ़िए, पहले ही पढ़िए, क्योंकि अभी से पढ़ लेंगे तो ये चीज़ें भूल जाएंगी, क्योंकि जो डेटा है इसमें करंट में, बजट में या योजना में, वो जल्दी से आसानी से याद नहीं होते हैं। आगे चलेंगे, उत्तर प्रदेश की बात करेंगे। उत्तर प्रदेश में क्या चीज़ें, तो परीक्षा वाणी से ही सभी चीज़ें कवर हो जाएंगी। जनसंख्या नगरीकरण पे ज़्यादा फोकस करिएगा, मेला वगैरह बहुत पूछा जाता है, कहाँ पे कौन से राज्य में किस तरह का जो एमएसएमई प्रोडक्ट है या फिर जो वन जिला वन उत्पाद वाला प्रोडक्ट है पाया जाता है, कौन से संस्थान कहाँ पे पाए जाते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन मैचिंग में आते हैं। जनसंख्या नगरीकरण से क्वेश्चन खूब आता है जिसमें अरेंज करना होता है, तो वो सारी चीज़ें फोकस करिएगा जनसंख्या पे बहुत ज़्यादा। एक यूपी जनसंख्या की एक अलग से बुक आती है, उसको छोटी सी पतली सी बुक है, उसे आप चाहें तो ले सकते हैं, चालीस पचास रुपये की मिलती है।
फिर है साइंस एंड टेक की बात करें तो टेक्नोलॉजी से क्वेश्चन UPPCS में बहुत कम आता है, साइंस से आता है। तो साइंस में बायोलॉजी पे सबसे ज़्यादा फोकस, बायोलॉजी केमिस्ट्री, कभी-कभी केमिस्ट्री बायोलॉजी से भी ज़्यादा आने लगती है एग्ज़ाम में, तो बायोलॉजी पे तो ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, तो सबसे ज़्यादा फोकस बायोलॉजी, फिर केमिस्ट्री, फिर फिजिक्स, ये तीनों चीज़ें आप लूसेंट से कवर कर सकते हैं। उस पर सबसे ज़्यादा किस पे पढ़ना, क्या पढ़ना है, बायोलॉजी। घटना चक्र से आप बायोलॉजी के क्वेश्चन भी रिवाइज़ कर सकते हैं, ज़्यादा टफ नहीं है। विटामिन्स वगैरह, रोग कौन से किस विषाणु जीवाणु या फिर किससे फैल रहे हैं, वो चीज़ें। टेक वाला जो पोर्शन है वो करंट अफेयर में कवर हो जाता है, क्या चीज़ें, कौन सा उपग्रह छोड़ा गया, कहाँ से छोड़ा गया, या फिर किस देश का था वो, ये किस काम आएगा, इसका काम क्या है, तो ये सभी चीज़ें पी एस एल वी से जो भी चीज़ छोड़ी जाती है वो सभी चीज़ें पूछी जाती हैं एग्जाम में, तो टेक में करंट से कवर हो जाएगा। आगे चलेंगे, एनवायरनमेंट के लिए दृष्टि आई ए एस की जो बुक आती है उसे आप प्रेफर कर सकते हैं, लेकिन जिसके पास थोड़ा ज़्यादा टाइम हो वो दृष्टि आई ए एस वाली एनवायरनमेंट की बुक ले, क्योंकि छोटा-छोटा लिखा है और ज़्यादा कवर नहीं हो पाएगा एग्जाम तक, हो सकता है। तो घटना चक्र की बुक से आप एनवायरनमेंट कवर कर सकते हैं, या फिर आप जो भी ज्योग्राफी में पढ़ते हैं वो सभी चीज़ें एनवायरनमेंट में, अगर आप ज्योग्राफी भी अच्छे से पढ़ लेते हैं तो एनवायरनमेंट की चीज़ें भी हो जाएंगी, क्योंकि एनवायरनमेंट में वही चीज़ें आती हैं बहुत ईजी सी कि ये वाला नेशनल पार्क कहाँ है, ये वाला टाइगर रिजर्व कहाँ है, ये सभी आप, आपको एनवायरनमेंट में भी मिल जाएगा। अगर आप मैप अच्छे से पढ़ लेते हैं, मैपिंग इंडिया की कर लेते हैं तो वहाँ से भी मिल जाएगा। अब करंट अफेयर की बात करें तो अभी तक आपने जितना भी करंट अफेयर पढ़ा है वो काफ़ी, अगर आपने कुछ अभी तक करंट अफेयर में नहीं पढ़ा तो मंथली चालू कर दीजिए, कम से कम अक्टूबर से पढ़ना चालू कर दीजिए। अक्टूबर से मंथली, अक्टूबर का देखिए, नवंबर का देखिए, दिसंबर का देखिए। आप खाना खाते टाइम देख सकते हैं लंच टाइम में अपने, या फिर रात में खाना खा रहे हैं तो उस टाइम पे चला के रख दिया, कुछ ना कुछ कोई देखता रहता है, अक्सर टीवी लोग देखते रहते हैं। तो ये कोशिश करिए कि एक एक मंथ का आधा आधा ही करके आप कवर कर लीजिए अभी तक का। और अब से क्या करना है कि जो भी एक्स्ट्रा कुछ अभी नहीं देखना है, जो दृष्टि की घटना चक्र की बुक आती है लास्ट में आती है, जिसमें बड़ी सी आंख बनी रहती है, उसमें काफ़ी चीज़ें करंट अफेयर के बारे में लिखी रहती हैं और वही सभी चीज़ें UPPCS के, के पेपर के बेस्ड पे वो बनी रहती है, इसलिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ से मिल जाती हैं। तो वो सब चीज़ें पढ़नी है यहाँ से, घटना चक्र दृष्टि एडिशन जब आएगा, और बाकी आप यूट्यूब वीडियोज़ देख सकते हैं। आगे चलेंगे, TEST SERIES की बात करेंगे अब लास्ट में। सबसे TEST SERIES आप कोई भी जो आपको ट्रस्ट हो जिस पे, या फिर आपको जिसका एक्सप्लेनेशन अच्छा लगे, या फिर आप जिसको बहुत दिन से अगर आप पिछला भी पिछले बार पेपर दिया होगा आपने तो आपको ने कई सारी ऐसी TEST SERIES देखी होगी जिस पे आपको ट्रस्ट हो, वो देख सकते हैं। बाकी Breaktime Classes मेरी एक TEST SERIES जो मैंने बनाई है, 50 क्वेश्चन की TEST SERIES, डेली संडे को पेपर होगा साढ़े नौ बजे। एक प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप है जिसका लिंक आपको मिल जाएगा जब आप ज्वाइन करेंगे तो। साढ़े नौ बजे टेस्ट होगा, केवल 50 क्वेश्चन रहेंगे, उसका एक्सप्लेनेशन उसी दिन आंसर की के रूप में आपको मिल जाएगा शाम को।
और बाकी उसी जो ग्रुप रहेगा प्राइवेट ग्रुप, उसमें जितने भी मैंने पहले वीडियोज़ अपलोड किए हैं, जितने भी मैंने नोट्स बनाए हैं, वो सभी चीज़ें उसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। जितने ancient history के जो एस के पांडे की मैंने अभी बात की थी हिस्ट्री का पूरा वो पीडीएफ मिल जाएगा। Current Affairs का जो मैं अभी चल रहा है वीडियोस मेरा, उसके भी पीडीएफ आपको मिल जाएंगे वहाँ पे। और भी कोई मुझे जो चीज़ अच्छी लगेगी वो सभी चीज़ें आपको मैं पीडीएफ के रूप में प्रोवाइड करती रहूँगी। एक फ्रेंडशिप वाला माहौल वहाँ पे रहेगा। तो इसकी जो फ़ीस मैंने रखी है, क्योंकि लोग जो TEST SERIES ज्वाइन करते हैं वो टेस्ट देना ही नहीं चाहते अगर उन्होंने पैसा नहीं दिया है तो। और मुझे भी लिखने में, इसे बनाने में बहुत आ, मतलब इतना आसानी से नहीं बन जाता है सभी एक्सप्लेनेशन, क्वेश्चन चूज़ करना, उसमें सब में टाइम लगता है। तो ये बारह जून तक चलेगा, जिसमें से छः पेपर हो चुके हैं। जो फीस है इसकी फाइव हंड्रेड मैंने रखी, जो कि बहुत ही रीज़नेबल प्राइस है, जिसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिल रही हैं। तो ये अभी कुछ लोग बोलना चालू कर देंगे पैसे मांग रही है, ये वो कर रही है, लेकिन ये मेरी मेहनत है तो मैं उसके लिए तो कुछ तो चार्ज करूँगी ना। उसके बाद फिर ये व्हाट्सएप number है, ये व्हाट्सएप number है और ये मेरा number नहीं है, काफ़ी लोग बहुत कॉल करते हैं इस पर, ये मेरा number नहीं है, ये ए, आपको मुझसे बात नहीं होगी, जिससे बात होगी उससे आप सारी चीज़ें पूछ सकते हैं। और नौ बजे के, सुबह नौ बजे के पहले कॉल मत करिए, क्योंकि वो यूपीएससी एस्पिरेंट है जिससे आपकी बात होगी। और वो भी मतलब रात में देर तक पढ़ाई वढ़ाई करता है तो उसको ज़्यादा डिस्टर्बेंस ना हो, वो देर तक सोता है, इसलिए आप इस number पे कॉल कर सकते हैं और सभी जानकारी इस पर प्राप्त कर सकते हैं TEST SERIES के बारे में। बाकी आपको ये जो ये सिलेबस है या जिस तरह से आपको चीज़ें पढ़ने के लिए मैंने बताई वो आपको पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much for watching Breaktime Classes.